मित्रों, हमने कुछ दिन पहले शुक्र के छल्ले के विषय में एक वीडियो बनाकर अपलोड किया था जिसे आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया। आपके द्वारा हमारे चैनल को मिल रहा प्यार हमारा हौसला बढ़ाता है और आप तक नई नई जानकारियां पहुंचाने की हमें निरंतर प्रेरणा देता है। इस प्यार और प्रोत्साहन के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हमने शुक्र के छल्ले के विषय में जो वीडियो बनाया था उस पर कई लोगों ने यही सवाल पूछा था कि इसे कौन धारण कर सकता है और कौन नहीं। तो मित्रों, आपको बता दें कि शुक्र का छल्ला कोई भी धारण कर सकता है, चाहे राशि या लग्न कोई भी हो। शुक्र का छल्ला कभी भी आपको नुकसान नहीं पहुंचाता। फिर भी लग्न या राशि के अनुसार इसको पहना जाए तो परिणामों में काफ़ी फर्क देखा जा सकता है। किसी लग्न या राशि में शुक्र का छल्ला कोई विशेष लाभ नहीं देता, किसी में सामान्य लाभ देता है और किसी लग्न या राशि में इसके काफ़ी अच्छे परिणाम देखने को मिलते हैं। तो आइए जानते हैं किस लग्न या राशि में शुक्र का छल्ला किस प्रकार के परिणाम दे सकता है। यदि आपने शुक्र के छल्ले से संबंधित हमारा पुराना वीडियो नहीं देखा है और शुक्र के छल्ले से लाभ के विषय में सही जानकारी पाना चाहते हैं तो आप हमारी पिछली वीडियो को देख सकते हैं। हम यहाँ केवल इस बात की चर्चा करेंगे कि शुक्र का छल्ला किस लग्न या राशि में कितना लाभ दे सकता है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे हमारे द्वारा दी जा रही जानकारियां आप तक सबसे पहले पहुंच सके। वृषभ और तुला लग्न या राशि के लिए शुक्र का छल्ला बहुत अधिक लाभ देता है। इसकी वजह यह है कि वृषभ और तुला शुक्र की राशियां हैं और यदि लग्नेश या राशि स्वामी के दोषों को इस उपाय द्वारा दूर कर दिया जाए तो जीवन में ऐश्वर्य और धन दौलत स्वयं चलकर जातक के पास आती है। जीवन में कभी भी पैसों की कमी महसूस नहीं होती। साथ ही यदि कुंडली में शुक्र द्वारा कोई आध्यात्मिक शुभ योग निर्मित हो रहा हो तो जातक को शुक्र देवता आध्यात्मिक संपदा से भी संपन्न कर देते हैं। कर्क लग्न में शुक्र का छल्ला सामान्य लाभ देगा क्योंकि कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा है। इस लग्न की शुभ धातु चांदी है और शुक्र का छल्ला भी चांदी का ही बना होता है। शुक्र इस लग्न या राशि में शत्रु होने के साथ साथ लाभेश और सुखेश भी है। शुक्र इस लग्न में बाधक ग्रह है और यदि ऐसे जातक शुक्र का छल्ला धारण करते हैं तो शुक्र के साथ साथ चंद्रमा के दोष भी दूर होते हैं। लग्न मजबूत होता है जिससे जातक को मानसिक शांति और घर का सुख मिलता है। जीवन भर जातक लाभ पाता है। मिथुन, कन्या, मकर और कुंभ लग्न या राशि के लिए भी यह छल्ला काफी लाभ देता है। इसकी वजह यह है कि इन सभी राशियों के स्वामी ग्रह शुक्र के मित्र हैं और इन लग्नों या राशियों में शुक्र ग्रह अतिकारक और अतिशुभ माने जाते हैं। इन लग्नों या राशियों में यदि इस छल्ले के प्रयोग द्वारा शुक्र के दोषों को दूर कर दिया जाए तो जीवन में सुख, संपदा और यश की कोई कमी नहीं रहती। जातक को माता लक्ष्मी की असीम कृपा प्राप्त होती है। सिंह, मेष, वृश्चिक, धनु और मीन लग्न या राशि में शुक्र का छल्ला कोई विशेष लाभ नहीं देता। इसकी वजह है इन राशियों के स्वामी की शुक्र ग्रह से शत्रुता। इसी वजह से इन लग्नों या राशियों में शुक्र का छल्ला केवल शुक्र ग्रह के दोषों को समाप्त करता है। शुक्र ग्रह क्योंकि यहाँ कारक ग्रह नहीं है तो ये छल्ला यहाँ कोई विशेष लाभ नहीं दे पाता। केवल शुक्र ग्रह के दोष समाप्त कर इस ग्रह द्वारा मिल रहे कष्टों से जातक को राहत दिलाता है। आपको बता दें कि इन लग्नों या राशियों के लिए सोना, तांबा या अष्टधातु उपयोगी है। इसीलिए यदि शुक्र के छल्ले की जगह इन धातुओं का छल्ला ऐसे जातक धारण करेंगे तो अधिक लाभ प्राप्त कर सकते हैं।
आशा करते हैं आपको जानकारी पसंद आई होगी। यदि वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट कर कर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। इसी तरह की और अधिक जानकारियां सबसे पहले पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।